ट्रेड कर रहा है, सुस्ती के साथ यहाँ पर शुरुआत होती हुई दिख रही है। SDX Nifty करीब सोलह के आसपास 250 अंकों की कमजोरी के साथ निक्कई के बाजार को देखिए करीब 400 अंकों की कमजोरी यहाँ पर देखने को मिल रही है और हांगकांग के बाजार में भी सुस्ती का रुख जो है बिल्कुल देखने को मिल रहा है, करीब करीब साढ़े तीन सौ अंकों की कमजोरी यहाँ पर देखने को मिल रही है। मिला जुला कारोबार कल अमेरिकी बाजार में भी देखने को मिला, लेकिन यूएस फेड आउटकम जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है उसका कमोडिटी मार्केट्स पर क्या असर पड़ रहा है, बुलियन मार्केट पर उसका क्या इंपैक्ट पड़ा और साथ ही विदेशी बाजार पर उसके मायने क्या नजर आएंगे, विस्तार से जान लेते हैं। बताने के लिए हमारे साथ प्रियंका उप्पल आनंद जुड़ गई हैं। प्रियंका, गुड मॉर्निंग। आज तो काफी सारी चीजें होंगी आपके पास बताने के लिए, क्योंकि आ, आ, यहाँ पर जो छुट्टी थी तब भी विदेशी बाजार चल रहे थे, उसके इम्पैक्ट हमें देखने हैं। साथ ही यूएस फेड आउटकम जो कि कल के लिए सबसे मच अवेटेड इवेंट था, क्या कुछ रहा, उसके मायने क्या है, असर क्या पड़ता हुआ दिख रहा है, जरा बताएं।
बिल्कुल, गुड मॉर्निंग मानसी। देखिए, यूएस फेड की बैठक में सबसे पहले तो यहाँ से शुरुआत करते हैं। जिस चीज़ की एंटिसिपेशन थी बाजार को, हम कहेंगे कि बाजार ने उस गिरावट को डाइजेस्ट किया। काइंड ऑफ क्लियर साइन दिए हैं जेरेमी पावल ने कि इंटरेस्ट रेट हाइक होगा और मार्च से ही होगा, और वो अपनी बैलेंस शीट को रैशनलाइज करने की जो बात करते थे, यानी बॉन्ड बाइंग की जो बात करते हैं, बॉन्ड बाइंग को टेपर करने की जो बात करते हैं, उसको मार्च से ख़त्म कर दिया जाएगा। फेब्रुवरी तक थर्टी बिलियन डॉलर्स के बॉन्ड्स खरीदे जाएंगे, लेकिन उसके बाद मार्च में डबल अटैक यानी इंटरेस्ट रेट हाइक भी होंगे और बॉन्ड बाइंग नहीं होगी। बाजार को इस चीज़ की ऑलरेडी भनक थी, बाजार इसको एंटिसिपेट करके डिस्काउंट कर रहे थे, जो हमने पिछले हफ्ते तक की भारी गिरावट देखी। तो आप कहें कि कहीं ना कहीं यूएस में फेड की बैठक के बाद in fact lower levels, in fact six hundred points तक uh, और गिरे बाजार। लेकिन डाउ कल अगर आप बात करें, और परसों भी हमने एक वॉलेटिलिटी भरा ट्रेड देखा था, यानी ट्यूसडे नाइट को जो ट्रेड देखने को मिला था, क्योंकि हमारी छुट्टी थी कल, वहां पर भी आपको वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है और कल का ही आपको वॉलेटाइल सेशन यूएस मार्केट्स में देखने को मिला है। लगभग 600 पॉइंट्स गिरकर डाउ गिरावट में बंद होता है, नैस्डैक पॉजिटिव बंद होता है। तो एक मिक्स क्यूज यूएस से मिल रहे हैं। कहा जाए कि शायद उस बाजार ने उस फेड रिजर्व के जो आउटकम्स है उसको अब कहीं हद तक डाइजेस्ट कर लिया है, जिसका हमने आउटकम कल के आंकड़ों के आंकड़ों के लिहाज से कह सकते हैं। दूसरे जो बड़े फैक्टर्स रहे, हमें निकल आपने अभी बताया एशियन मार्केट से वहाँ कमजोरी के संकेत दिखाई दे रहे हैं। क्रूड की बड़ी बात होगी मानसी, इसका वॉच आउट करना पड़ेगा कि किस तरह की मूवमेंट आगे रहते हैं, क्योंकि जियोपॉलिटिकल टेंशन जो बीच में चली हुई है, रशिया, यूक्रेन, यूएई की अपनी रीजनल टेंशन है, उनके बीच में क्रूड का आंकड़ा फिर बुधवार को कल नब्बे डॉलर तक का लेवल क्रूड ने अचीव कर लिया, जो अब तक का पिछले सात साल में 2014 के बाद का हाईएस्ट लेवल है। यानी सात साल में पहली बार क्रूड 90 डॉलर के पास बुधवार को गया। कुछ बेसिस पॉइंट ही वहां से करेक्ट हुआ, लेकिन 90 डॉलर्स के पास इस वक्त ब्रेंट क्रूड ट्रेड कर रहा है। आप दूसरे अगर इंपॉर्टेंट फील्ड्स की बात करें, यूएस बॉन्ड यील्ड फिर से बढ़ गई है 1.84, वो उसका रिलेशन क्लियरली फेड की बैठक के आउटकम से है, क्योंकि वहाँ बॉन्ड बाइंग टेपरिंग की बात होती है, बॉन्ड बाइंग के प्राइजेस में हाई यील्ड में इंक्रीज होने लग जाता है। 1.84% बॉन्ड यील्ड है। यूएस डॉलर इंडेक्स जहां थोड़ी सॉफ्टनेस पीछे हो गई थी, अब फिर से तेजी कायम है। अब हम लोग 97 की तरफ फिर बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, प्रिसाइज 96.55 के लेवल्स पर है यूएस डॉलर इंडेक्स। और बिटकॉइन में क्योंकि ये रिस्क ऑफ का एनवायरनमेंट है, मेजरमेंट है, बड़ा बड़ा पैरामीटर है, तो वहां पर आप देखें तो थोड़ी बहुत रिकवरी फिर से बनी हुई है। तो इक्विटी मार्केट्स मार्केट्स कहीं तक कहीं हद तक कहना चाहिए कि यूएस मार्केट्स में एक वॉलेटाइल सेशन के बाद ऊपर हाई लेवल से 600 पॉइंट करेक्ट होके बाजार ने डाइजेस्ट करा और उसके बाद नैस्डैक पॉजिटिव बंद हुआ, लेकिन डाउ थोड़े से प्रेशर के साथ बंद हुआ। ब्रेंट क्रूड तेज, यूएस डॉलर इंडेक्स तेज है और साथ ही बॉन्ड यील्ड्स बढ़ी हुई हैं। तो इस ट्रेड सेटअप के बीच में इंडियन मार्केट्स आज थोड़ी वीक खुलती हुई। मानसी।
ओके, प्रियंका शुक्रिया ये तमाम संकेत विस्तार से हमें बताने के लिए। तो क्लियरली यहाँ पर विदेशी बाजार पर US फेड के डिसीजन का असर देखने को मिल रहा है। एशियाई बाजार की शुरुआत जो है हम देख रहे हैं यहाँ पर कंसर्न्स के साथ होते हुए दिख रही है और इसका एक इम्पैक्ट भारतीय बाजार पर पड़ता हुआ दिख सकता है। अब आपको याद होगा कि मंगलवार को जब हम बंद हुए थे, अच्छी शानदार रिकवरी देखकर हम बंद होने में कामयाब रहे थे। आज की शुरुआत कैसे होती है इन तमाम संकेतों के बीच में, ये देखना बेहद इंटरेस्टिंग हो जाएगा। चलिए संस्थागत।